इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं कि अगर आपके Google अकाउंट में अगर आपको एक verification आना हुआ, verify आपसे करने के लिए बोल जाए, get a verification, but वो verification नहीं आपाता, तो इस problem को हम कैसे solve कर सकते हैं, और क्या issue रहता है इसका, इंडिया के basis पर, इंडिया के basis पर बात कर रहा हूँ, यहाँ पर किसी और country के basis पर बात नहीं कर रहा हूँ, तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले तो standard rates apply होते हैं यहाँ पर, जैसे यहाँ पर Vodafone, Idea या फिर Airtel, तो लाइक इनों में जब आप SIM यूज करते हैं तो एक maximum recharge होता है, अगर आप recharge नहीं कराते हैं तो आपका SIM यहाँ पर बिल्कुल deadly हो जाता है, ना SMS आपाता है ना जा पाता है, तो उस situation में आपको यहाँ पर recharge करवाना पड़ेगा, जब आप इसको use कर सकते हैं, ठीके, और दूसरा होता है country code, तो country code आप जब US में हैं तो US का select करिएगा, और अगर आप इंडिया के हैं, तो 91 में select करिएगा, और जब उसको verify करिएगा, बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं होती, verification code आने में, कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई access नहीं ले जाता, कहीं कुछ नहीं ले जाता, बस last का digit देख लीजिएगा, जो भी आपका digit हो, उस उसे ही आप उसी number पर आपका verification code आएगा, बाकी आपकी problem यहाँ पर solve हो जाएगी, तो अगर यहाँ पर आपको video अच्छी लगी हो, तो आप like कर दीजेगा, और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा,